हेलो फ्रेंड्स, civil engineers के लिए बहुत अच्छी जॉब recruitment आ रही है, गवर्नमेंट जॉब की recruitment आ रही है। आज दो जगह से recruitment है, दोनों ही जगह पे फ्रेशर्स एलिजिबल है, कोई भी तरह का एग्जाम नहीं है, ना कोई फीस है, बी बी टेक अप्लाई कर सकते हैं। और आज स्टूडेंट्स के लिए भी वैकेंसी आ रही है, अगर आप स्टूडेंट हैं तब भी आप अप्लाई कर सकते हैं। तो आज की वीडियो बहुत इंटरेस्टिंग है, वीडियो को लास्ट तक देखिएगा। Job description, age limit, selection process सबके बारे में बात करेंगे और वीडियो के लास्ट में बात करेंगे कि किसको अप्लाई करना चाहिए और किसके लिए जॉब ज़्यादा बेनिफिशियल रहेगी। तो दोस्तों, मेरा नाम है A D Singh and I welcome you all on my channel civil engineering destination, a complete solution to every civil engineer. हम रोज़ शाम के पाँच बजे आपके Latest Governmentjobs और अपडेट्स लाते हैं रिगार्डिंग civil engineering. इसलिए अगर अपना हमारा चैनल अभी तक SITEENGINEER नहीं तो SITEENGINEER कर लीजिए, इसके साथ में बेल आइकन दबा दीजिए ताकि आपको आने वाली हमारी सारी नोटिफिकेशन मिल जाएँ। इसके साथ साथ आप हमें सोशल मीडिया पर भी फॉलो कर सकते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। तो चलते हैं आज की नोटिफिकेशन की तरफ। पहली आ रही है RIMS, regional institute of medical science Imphal की तरफ से आ रहा है। ये एक हॉस्पिटल है, ठीक है, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के अंतर्गत आता है। इसकी तरफ से वैकेंसी आ रही है। जो लोग सीधे चलते हैं नोटिफिकेशन तरफ ही बात कर लेते हैं। ये RIMS की वैकेंसी जैसे आप देख सकते हो। इसमें मैं बताना चाहता हूँ कि इसका ऑफलाइन फॉर्म है, ठीक है, और इसकी जो स्टार्टिंग डेट थी काफ़ी अर्जेंट वैकेंसी निकाली गई है। इसकी विंडो भी बहुत छोटी है। इसकी starting date twenty second of September थी और इसकी लास्ट डेट ट्वेंटी सिक्स्थ ऑफ सितंबर है, यानी कि कल है। तो आपको बहुत जल्दी इसमें अप्लाई करना पड़ेगा। बहुत ही कम दिनों के लिए इस वैकेंसी का फॉर्म खोला गया है। अब अगर नंबर ऑफ पोस्ट की बात कर लेते हैं तो काफ़ी लोगों के लिए वैकेंसी है। इसमें जो को कोविड वाले हैं, हेल्प डेस्क उनकी है, ओटी की है, फोरेंसिक्स की है और सुपरवाइज़र सिविल की है। आप देख सकते हो लास्ट में सुपरवाइज़र सिविल। अगर नंबर ऑफ पोस्ट की बात करें तो तीन पोस्टें हैं, दो पोस्ट जनरल के लिए है और एक पोस्ट एसटी के लिए है। अगर सैलरी की बात कर लें तो इसमें आपको मंथली के हिसाब से नहीं, आपको डेली वेजेस के हिसाब से सैलरी मिलेगी, ठीक है। तो ये थोड़ा देख लीजिएगा। इसमें आपको पर डे सैलरी होगी फाइव हंड्रेड एंड नाइन्टी थ्री रुपीज़। आप महीने के लास्ट में जितने दिन आप काम करोगे आपको उतने दिन की सैलरी मिल जाएगी। अगर छुट्टी लेते हो तो उसका कटेगा या नहीं भी कटेगा, वो बाद में पता चल जाएगा। पहले बता देना चाहता हूँ कि आपका ये कॉन्ट्रैक्चुअल है, आपका छः महीने का इसमें कॉन्ट्रैक्ट पीरियड रहेगा। उसके बाद इसे बाद में एक्सटेंड किया भी जा सकता है और नहीं भी किया जा सकता है। पहले तो मैं बता देना चाहता हूँ कि जो ये पोस्ट है, बेसिकली ये जो हॉस्पिटल में जो कोरोना से रिलेटेड है उनके लिए पोस्ट है, ठीक है। तो आपको इस पोस्ट में अगर आप भरते हो तो इसमें साफ-साफ लिखा है कि इसमें आपको कोरोना वाले पेशेंट्स के साथ में काम करना पड़ेगा और अगर आप इस काम के लिए मना करते हो तो आपके फॉर्म को रिजेक्ट कर दिया जाएगा। तो अगर आप कोरोना पेशेंट्स के साथ या उनकी हेल्प करने के लिए तैयार हैं तो आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। और दूसरी बड़ी बात, काफ़ी अच्छे, अच्छा काम है। civil engineers के लिए भी कोई पोस्ट नहीं आई थी कि हर कोई हेल्प कर रहा है कोरोना को लेके, सिविल वाले नहीं कर पाए थे तो उनके लिए पोस्ट आ गई है। अगर हम एक्सपीरियंस की, अगर हम क्वालिफिकेशंस की बात कर लें तो इसमें बी टेक इन सिविल मांगा गया है, bachelor degree in civil engineering और its equivalent from a recognised Indian university. Preference में इसमें टू इयर्स का एक्सपीरियंस है, लेकिन प्रेफरेंस में है, इसका मतलब इसमें फ्रेशर्स वाले भी अप्लाई कर सकते हैं। अब अगर हम इसमें और बात कर लेते हैं, इसका इसका अप्लाई कैसे करना है, तो इसका फॉर्म है, ठीक है, इसका ऑफलाइन फॉर्म आपको भर के भेज देना है। उसको भेजना कहीं नहीं है और उसको इनकी मेल आईडी पे भेजना, उसका प्रिंट आउट लेके उसे भर के स्कैन करवा के इनकी मेल आईडी पे भेजना है। अपने सारे डॉक्यूमेंट्स अटैच करके, उनकी कॉपी अटैच करके आपको इनको भेज देनी है। इनकी मेल आईडी है R I M S Imphal eighteen at the rate Gmail dot com. आपको ये ट्वेंटी सिक्स सितंबर से पे चार बजे से पहले भेज देना है, उससे पहले आपकी भेज आपका मेल चला जाना चाहिए। कोई भी हार्ड कॉपी नहीं भेजनी है, तो कोई पोस्ट करने का सिस्टम नहीं है, तो ये काफ़ी अच्छी पोस्ट है। अब इन्होंने यह साफ साफ लिख दिया है कि अगर आप कोरोना पेशेंट्स के साथ या फिर आप कोविड नाइन्टीन वार्ड में काम करने के लिए तैयार नहीं हो, अगर आप मना कर दोगे तो आपके फॉर्म को रिजेक्ट कर दिया जाएगा। तो अगर आप इसमें अप्लाई करते हो तो आपको इस फॉर्म में कोरोना पेशेंट्स या कोविड नाइन्टीन वाले वार्ड में काम करना पड़ेगा। अगर हम सिलेक्शन प्रोसीजर की बात कर लें तो इसका वॉक इन इंटरव्यू होना है। वॉक इन इंटरव्यू के जो भी डिटेल्स होंगी वो इनकी मेल आईडी आपको पता चल जाएंगी अगर आप शॉर्ट लिस्ट होते हो। बाकी कुछ इनकी टर्म्स एंड कंडीशंस हैं, उनके बारे में बात कर लेते हैं। इनकी जो टर्म्स एंड कंडीशंस है वो ये, वो ये है कि जो इनका सिलेक्शन प्रोसीजर होगा वो इनका वॉक इन इंटरव्यू के थ्रू होगा। इसका एड्रेस दिया गया है conference at conference hall at Jubilee R I M S Imphal. तो आपको इम्फाल जाना पड़ेगा अगर आप सेलेक्ट अगर आप इंटरव्यू के लिए शॉर्ट लिस्ट होते हो तो। आपको अपने सारे ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स लेके जाने पड़ेंगे और ये आपका रेगुलर नहीं होगा, ये आपके छः महीने का कॉन्ट्रैक्ट रहेगा। इसके बाद इसे बढ़ाया जा भी सकता है और नहीं भी बढ़ाया जा सकता है एज़ पर रिक्वायरमेंट। बाकी अगर हम इसकी और बात कर लेते हैं तो ये इसका ऑफलाइन फॉर्म है, आप नीचे इसका ऑफलाइन फॉर्म देख सकते हो। ये इसका ऑफलाइन फॉर्म है, ठीक है। आपको इसको इसका प्रिंट आउट लेना है, इस फॉर्म को भरना है, अपने सारे जो भी डॉक्यूमेंट्स है इसमें अटैच करके इसे इनकी मेल आईडी पे 26 तारीख से पहले भेज देना है। मेल आईडी पे भेजना तो कोई भी पैसा नहीं लगना है, फ्री का फॉर्म है, तो जो जो इंटरेस्टेड है इसमें भर सकता है। आज की जो दूसरी पोस्ट आ रही है उसके बारे में बात कर लेते हैं। अब वो आ रही है हमारी पोस्ट NABI, National agri food biotechnology institute की तरफ से वैकेंसी आ रही है, ऑटोनॉमस बॉडी है, ठीक है। ये भी गवर्नमेंट ऑफ बायोटेक्नोलॉजी भारत सरकार के अंतर्गत आती है। इसमें जो स्टूडेंट्स के लिए ये वैकेंसी है बेसिकली, तो अगर आप स्टूडेंट हो तो इसमें शॉर्ट टर्म इंटर्न की वैकेंसी आई है, आप देख सकते हो। Student internship for two months, two months की आपकी स्टूडेंट इंटर्नशिप है, पेड है, आपको इसमें पैसे मिलेंगे, आपको इसमें आपको स्टाइफन मिलेगा। इसके बारे में डिटेल में बात कर लेते हैं। तो पहले मैं बता देना चाहता हूँ, ये भी आपका कॉन्ट्रैक्ट है, ये बेसिकली आप देख रहे हो टू मंथ्स का है। आपको टू मंथ के लिए रखा जाएगा, सिखाया जाएगा, आपको इंटर्नशिप दी जाएगी और उसके दौरान आपको पैसा भी दिया जाएगा। अगर हम नंबर ऑफ पोस्ट की बात कर लें तो नंबर ऑफ पोस्ट इसमें सिक्स हैं। आपका ड्यूरेशन टू मंथ्स का रहेगा। एसेंशियल क्वालिफिकेशन में आपको स्टूडेंट होना चाहिए, या तो आप अंडर ग्रेजुएट स्टूडेंट हो या तो आप पोस्ट ग्रेजुएट स्टूडेंट हो, फ़र्क नहीं पड़ता, लेकिन आपको स्टूडेंट होना चाहिए। आप इंजीनियरिंग के या डिग्री के या साइंस के स्टूडेंट हो सकते हो। डिज़ायरेबल में ये दिया गया है, इसमें खैर सिविल वाले भी एलिजिबल हैं। स्टाइफन की बात करें तो आपको स्टाइफन इसमें फाइव थाउजेंड रुपीज़ पर मंथ मिल जाएगी। तो आपको सिखाया भी जाएगा और सिखाने के साथ साथ आपको थोड़ी पॉकेट मनी भी मिल मिल जाएगी। स्टाइफन सैलरी नहीं होती है, सैलरी आपको काम करने का पैसा मिलता है, स्टाइफन आपको काम सीखने का पैसा मिलता है, तो दोनों में डिफरेंस है। तो इसमें आपको तभी स्टाइफन इतनी कम भी होती है, तभी आपको इसमें पाँच हज़ार रुपये पर मंथ की फिक्स स्टाइफन मिल जाएगी और कोई अलाउंसेस नहीं मिलेंगे। अगर अब अगर हम इसका अगर सिलेक्शन प्रोसीजर देख लें तो इसमें भी आपको अपने सारे डॉक्यूमेंट्स एक्सेल शीट में बनाना है। इन्होंने फॉर्मेट दिया एक्सेल शीट का, मैं भी दिखा दूंगा। एक्सेल शीट में आपको सारा फॉर्म अटैच करके फॉर्मेट बना के इनकी इस मेल आईडी पे भेज देना है और इसकी लास्ट डेट 28 ऑफ सितंबर 2020 है। अगर इसमें एलिजिबिलिटी की बात कर लें तो इसमें B E B tech apply कर सकता है इन सिविल, डिप्लोमा वाले भी अप्लाई कर सकते हैं, लेकिन बी ई बी टेक के लिए ये मेनली पोस्ट निकाली गई है। और सिलेक्शन प्रोसीजर की बात कर लें तो सिलेक्शन प्रोसीजर इसमें आपका शॉर्ट लिस्ट होगा। अब शॉर्ट शॉर्ट लिस्ट किस बिहाफ पे होगा, तो शॉर्ट लिस्ट आपका जो टेंथ क्लास के जो मार्क मार्क्स हैं उनसे लेके टेंथ ट्वेल्थ, अगर आपने आईटीआई किया है या डिप्लोमा किया उसके बाद बीटेक किया है, तो उन सारे मार्क्स के बिहाफ पे आपको शॉर्ट लिस्ट किया जाएगा। तो अगर आपके मार्क्स अच्छे आए हैं तो इसमें आपको अप्लाई करना चाहिए। और इसमें भी आपको कोई पोस्ट नहीं करना है, इसमें आपको अपना, अगर आपका सिलेक्शन हो जाता है तो आपको इंटरव्यू के लिए बुलाया जाएगा, मेल पे पता चल जाएगा आपको, उसमें आपको अपने सारे डॉक्यूमेंट्स लेके ओरिजिनल लेके उन्हें वेरीफाई करवाने जाना पड़ेगा और कुछ भी उल्टा सीधा फेक इन्फॉर्मेशन नहीं देनी है आपको। मगर इसका हम फॉर्म देख लेते हैं तो इसका ये फॉर्म है, आप लोग देख सकते हो, ये इसकी ऑफिशियल नोटिफिकेशन था, ये इसकी एक्सेल शीट है, ये हाँ ये इसका फॉर्म है, आपको ये इसका वर्ड फॉर्मेट में है, आपको इसका प्रिंट आउट निकलवा के इसको भरना है या अपनी फ़ोटो चिपकानी है और फ़ोटो चिपका के इसको भेज देना है अटैच करके इनके एक्सेल फाइल की फॉर्मेट में। अब ये इनका एक्सेल फाइल का फॉर्मेट है, ये आप देख सकते हो, ठीक है। ये आपका एक्सेल सॉफ्टवेयर है, ये एक्सेल शीट है। आपको इस पे एक्सेल शीट पे अपने ये फॉर्मेट इनका ऑलरेडी बना हुआ आया है, इसका लिंक मैं दे दूंगा या फिर आप वेबसाइट से डाउनलोड कर सकते हो। उसमें आपको अपने सारे एजुकेशन क्वालिफिकेशन लिखना है, number, name of the degree, university, specification, जो भी आपकी डिटेल है सब लाइन से भरते जाना है वन टू थ्री फोर करके, और आपका जो भी है फॉर्म अटैच करके इसी में आपको इसी के थ्रू भेजना है। अलग से इसमें कोई भी हार्ड कॉपी नहीं जानी है, सारा काम मेल में ही होना है। और ये जो देख रहे हो एक्सेल में ही सारा काम होना है। तो ये काफ़ी अच्छी पोस्ट है। अगर आप स्टूडेंट हो और लॉकडाउन की वजह से आप बैठे हो, घर में कुछ नहीं है करने के लिए, तो आपको इसमें अप्लाई कर देना चाहिए। इसकी जॉब लोकेशन बता दूँ, इसकी जॉब लोकेशन पंजाब रहने वाली है। हालांकि ये ऑल ओवर इंडिया पोस्ट है, लेकिन इसकी जॉब लोकेशन पंजाब रहने वाली। तो अगर आप पंजाब के लोकलाइट हो तो आपको इसमें इसमें ज़रूर अप्लाई करना चाहिए। बाकी ये आज की जॉब recruitment था। बात कर लेते हैं दोनों ही जॉब recruitment के बारे में। तो पहले तो बात कर लेते हैं RIMS के बारे में। तो देखो काफ़ी अच्छी पोस्ट है। बहुत टाइम से जैसे कि कोरोना का जो ये चल रहा है तो हम सिविल सब लोग अपना योगदान दे रहे थे, लेकिन हम civil engineers नहीं दे पा रहे, तो ये हमारे लिए चांस है कि वो अपना कंट्रीब्यूशन कर सकते हैं, अपना स्किल्स शो कर सकते हैं सोसाइटी के प्रति, ताकि हम ये इस बीमारी से लड़ने में हेल्पफुल हो सकें। बाकी ऐसी कुछ प्रॉब्लम नहीं है कि कोरोना में हम लोग साइट वाले हैं, बेसिकली कोई इन्हें अस्पताल या वार्ड बनवाना होगा तो उसके लिए बंदे चाहिए होंगे, इंजीनियर्स चाहिए होंगे, तो उसके लिए इन्होंने वैकेंसी निकाली है। तभी छः महीने का कॉन्ट्रैक्ट है, क्योंकि छः महीने में काम पूरा इनको करना होगा। तो बेसिकली अच्छी वैकेंसी है, डेली वेजेस के हिसाब से सैलरी। अगर आप इम्फाल के आसपास रहते हो या फिर आप कहीं और है तो आपको ज़रूर भरना चाहिए। बाकी अगर आप अगर ऑल ओवर इंडिया से हो तो भर दो, भरने में क्या जाता है। अगर आप शॉर्टलिस्ट होते हो तो क्या पता आपको बुला लिया जाए। अगर आप इंटरेस्टेड हो तो चले जाना, वरना ऐसी कोई बात नहीं है। अगर आप इंटरेस्टेड हो तो इसमें ज़रूर भर सकते हो। ये काफ़ी अच्छी पोस्ट है। अगर इसमें सैलरी की बात करें तो अप्रॉक्स ट्वेंटी थाउजेंड तो आपको मिल ही जानी है। काफ़ी अच्छी सैलरी, बाकी रहना खाना भी लोग दे देंगे। बाकी अगर हम और की बात कर लेते हैं, जो दूसरी पोस्ट है हमारी, जो भी स्टूडेंट्स के लिए है NABI की तरफ से, तो ये स्टूडेंट्स के लिए है। अगर आप सेकेंड, थर्ड या फोर्थ ईयर में हो और अभी लॉकडाउन की वजह से आप घर में बैठे हो, कॉलेज तो खुले नहीं हैं एज you know, या खुलने वाले हैं, तो अगर आप बैठे हो तो आपको इसमें अप्लाई कर देना चाहिए। दो मंथ की आपको यहाँ पे ट्रेनिंग तो मिल ही जाएगी, उसके साथ थोड़ा पैसा भी मिल जाएगा और एक CERTIFICATE भी हो जाएगा, नॉलेज होएगी, एक्सपीरियंस होगा, उसकी वैल्यू होती है। मैं हमेशा कहता हूँ जो कागज़ होता है उसकी वैल्यू नहीं होती, बट आप जो खुद से जो सीखते हो साइट पे, जो फील्ड पे सीखते हो, उसकी वैल्यू होती है। आप जो स्किल्स जनरेट करते हो वो मैटर करता है। तो अगर आप रहते हो पंजाब के आसपास या आप इंटरेस्टेड हो तो आपको इसमें भरना चाहिए। किसी तरह की कोई फ़ीस नहीं है। बाकी इन दोनों ही फॉर्म के जो भी पीडीएफ हैं या जो भी इनका ये वर्ड फॉर्मेट है या एक्सेल फॉर्मेट है, सबका डिस्क्रिप्शन में लिंक में दे दूंगा, ठीक है, सबका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहाँ जा वहाँ से आप जाके इसे डाउनलोड कर सकते हो। और किसी तरह की अगर प्रॉब्लम हो तो मुझे कमेंट मुझे बता सकते हो, मैं हर कमेंट का जवाब देता हूँ। दूसरी अगर बात करें इन्फॉर्मेशन के बारे में तो ये आ रही है OMKRITI डिज़ाइनर्स की तरफ से। अगर आपको AUTOCAD सीखना है, AutoCAD इन civil engineering या फिर इन मैकेनिकल इंजीनियरिंग, तो आप सीख सकते हो। ये एक ऑनलाइन कोर्स है, हिंदी इंग्लिश दोनों ही लैंग्वेज में अवेलेबल है। गवर्नमेंट सर्टिफाइड कंपनी है, I S O nine thousand one two thousand certified company है, गवर्नमेंट के सारे टैक्स हैं इनके पास, ठीक है। बाकी इसकी फ़ीस की अगर बात करें तो ट्रिपल नाइन है। इसकी लास्ट डेट थर्टी ऑफ सितंबर इसकी लास्ट डेट आने वाली है। तो अगर किसी ने अप्लाई नहीं किया है या करना चाहता है तो वो कर सकता है। इसके साथ साथ आपको मेंबरशिप CERTIFICATE भी मिल जाएगा। इस CERTIFICATE की काफ़ी वैल्यू होती है, ये आपकी सीवी को काफ़ी स्ट्रॉन्ग बनाते हैं। जितने भी जो फॉर्म्स आ रहे हैं, आप, आप आजकल देखते ही हो कि सारे फॉर्म ऑफलाइन आ रहे हैं, सब शॉर्टलिस्ट वाले आ रहे हैं। तो वैसे फॉर्मों में आप फॉर्म्स में आप अपने जितने भी सर्टिफिकेट्स हैं उनको भेज सकते हो। वैसे सर्टिफिकेट्स बहुत मैटर करते हैं। जितने भी CERTIFICATE आपके पास क्यों ना हो, भले ही वो समर ट्रेनिंग के हों, किसी और कोर्स के हो, किसी वर्कशॉप के हो, आप सबको अटैच करके भेज दो, सिलेक्शन होने के चांसेस बढ़ जाते हैं। तो अगर आप इंटरेस्टेड हो तो आपको इसमें ज़रूर करना चाहिए, एनरोल करना चाहिए। बाकी आज के लिए इतना ही। अगर कोई भी प्रॉब्लम होती है तो बता सकते हो। और हाँ, कुछ लोगों का कमेंट आया था कि दो दिन से सर वीडियो क्यों नहीं आ रही थी, तो बेटा मैं थोड़ा आउट ऑफ स्टेशन था, ठीक है, अभी मैं आया हूँ तो आज वीडियो है। बाकी अगर कुछ प्रॉब्लम होगी तो उसके लिए सॉरी। तो आज के लिए इतना ही। सो कोई प्रॉब्लम हो तो बता देना। So thank you and God bless you all.